हाई गाईज, आज का वीडियो होट पहली डाइट प्लान पे हैं, यह 30 दिनों का डाइट प्लान है और यह आहर विदा पे बेस्ट है, यह आपके डाइजेस्टिफ सिस्टम और बोडी के मेटपॉलिसम पर फोकस करेगा, यह आपके डाइजेशन को स्ट्रॉंग और इसरे दिन, चीनी, मीट, प्रोसेस्ट काब्स, आर्टिफिशल स्वीटनर्स और फुल फैट डेरी जैसे बटर, घी, फुल फैट मिल्क वगेरा नहीं लेना है, अपने दिन की शुरुआत करें कैस्टर ओयल क्लेंसे, इसे खाली पेट पीना है, इसे बनाने के लिए एक टे साफ होंगे, टॉक्सिंस बाहर आएंगे और आपकी बॉडी पूरी तरह से टीटॉक्स होगी, कैस्टर ओल क्लेंस पे मैंने चैनल में एक वीडियो भी है, उसे देखना न भूलेगा, लिंक दिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, इस प्रोसेस से एर्रेगुलर पीरियेट्स, क इस से आपका बॉडी फैट जल्दी कम होगा, बाकी की दिन हेल्दी डायट पे रहे और खाने में विजटेबल सालेड, ओटमील, सूप्स या खिचडी ले, इस प्रोसेस को तीन दिन फॉलो करेंगे, तो आपकी बॉडी ओवरीटिंग और फूड क्रेविंग से डील करना स और पीना है, जिन से आपका मेटबॉलिजम बढ़ेगा और बजन जल्दी कम होगा, इन दिनों में भी काफी सारा गुनगुना पानी या ग्रीन या ब्लाक टी या ग्रीन या ब्लाक कॉफी पीते रहना है, याद रखें, मील्स के बीच में कुछ नहीं खाना है, ये कुछ intermittent fasting की जैसे काम करेगा, जिससे weight loss ज्यादा होगा और health भी ठीक रहेगी, इन 23 दिनों में आपको castor oil cleanse follow नहीं करना है, दोपहर का खाना सबसे main meal होगा, मतलब राच के खाने की calories, दोपहर के खाने की calories से आधे होने है, for example, अगर दोपहर को एक प्लेट खिच्री खाएंगे, त तो रात को आधी प्लेट खिच्री खानी है, अब सुबह के नाश्टे से शुरू करते हैं, सुबह एक लास protein shake पीएं, इससे simple रख सकते हैं, low fat या skim doud, या badam या soy milk या पानी यूज़ कर सकते हैं protein shake बनाने के लिए, कोई भी protein powder ले सकते हैं, जैसे whey, pumpkin seed protein powder, organic plant protein powder, protein and herbs वग आपको अच्छे amount में protein मिल जाता है दिन की शुरुबात करने के लिए, इनमें calories कम होती हैं, muscle loss नहीं होता और weight loss काफी होता है, प्लस आप कुछ ऐसा नहीं खा दे, तो इससे weight loss कम होगा या calories में फुसादा होगी, ये एक simple और straight option है नाश्टे का, और कोई confusion नहीं होगा, कि क् और क्या नहीं, अब दोबहर में मेरे हिसाब से best option है एक plate खिचडी का, मेरे चानल में खिचडी की recipe मौझूद है और link description box में है, इसकी recipe काफी simple होती है, चावल को दाल और कुछ सबजियों के साथ pressure cooker में बना ले और ये तयार है, round rice यूज़ करें सफेद चावल की जगे, क्य regular salt की जगे, क्योंकि उससे water retention के issues नहीं होंगे, शाम को हलका snack ले, जैसे dark chocolate, ताजे फल, nuts या उबले हुए सफेट चने बगेरा, रात को आप दुपहर वाला खाना भी repeat कर सकते हैं, लेकिन आधी quantity में, कुछ और food options भी हैं, जैसे की एक bowl soup, एक plate salad, नमकीन oats, boiled या steamed veggies, अंदे, chicken, fish बगेरा, याद रखें, ये सभी दिन, कुन-गुना पानी, या green या black tea, या green या black coffee, पीते रहना हैं, और meals के पीछ में, कुछ ना खाएं, अब आखिर के चार दिनों पे आते हैं, इन चार दिनों में, दिन की शुरुवात, खाली पेट, castor oil drink से करें, साथी कुछ और healthy खाना अपने diet में लाना शुरू करें, जैसे सुभ्य नाष्टे में boiled, fried या scrambled eggs, smoothies, oatmeal वगेरा, चीनी, meat, processed carbs, artificial sweeteners, और full fat dairy, जैसे butter, ghee, full fat milk वगेरा, अभी भी नहीं खाना हैं, लंच और डिनर का rule अभी भी follow करें, यानि रात का खाना आधा होना है दो पेहर की खाने से, शाम को हलका snack लें, जैसे dark chocolate, ताजे फल, nuts या उबले हुए सफेट चाने वगेरा, और गुन गुना पानी या green या black tea, या green या black coffee पीदे रहें, और साथी meals के बीच में कुछ ना खाएं, तो इस तरह का आपका 30 दिनों का hot belly diet plan होना है, जिस पे शुरुवाती 3 दिन और आखरी 4 दिनों में ही आपको castor oil drink या castor oil cleanse follow करना है, ध्यान दे, खाना गरम खाएं, ताकि वो असानी से digest हो और वजन कम करें, खाने में variety लाएं, ताकि 30 दिनों में nutrition की कोई कमी ना हो, खाना fresh बनाएं और बचा हुआ ना खाएं, क्योंकि IRPDA food guidelines के हिसाब से खाना fresh बनना चाहिए, फोकस करें fresh और unprocessed खाने पे, exercise करना जरूरी है, ताकि body ठीक रहे, weight normal हो और digestion सही रहे, आप चाहे तो योगा भी कर सकते हैं, ये plan सबके लिए safe है, including thyroid, PCOS, PCOD, diabetes वगेरा, nursing और pregnant mothers इसे ना करें, क्योंकि शायत आपको उतने calories ना मिले, जदनी आपकी body को हर गन चाहिए, ये diet try करें, क्योंकि ये Ayurveda पे based है, और इससे आपकी body detox होगी, metabolism बढ़े खाँ और वजन असानी से 15 kg तक कम होगा, वो भी सिर्फ एक महिने में, उमीदे आपको इस वीडियो पसंद आया हो, अगर हाँ, तो वीडियो लाइक ज़रूर करें, और अगर नई हैं, तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें, और मैं जल्दी मिलूँगी एक नए वीडियो के साथ, तब तक इस hot belly diet को follow करें, अपनी सारे पेट की समस्याओं से मुक्ती पाएं, और अपनी जिन्दगी में बदलाव लाएं, बबाई बदलाइब एक भी जए पैनल सब्सक्राइब के समस्याओं तक्ते को साथ, ज हीडि़ से उन्दग्याओं, भल वल वल पेटलावी को समश्ैब जए चूलाएं,